नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है या कैसे टू यूट्यूब चैनल पर दोस्तों आप आज की इस वीडियो के मादिम से मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि अगर आप यहाँ पर अपने पैन कार्ड में किसी भी तरीके के करेक्शन को करना चाहते हैं चाहे वो नेम का करेक्शन हो एड्रेस का करेक्शन हो या फिर किसी और भी तरीके का करेक्शन हो चाहे वो डेटाव बर्थ का हो तो यहाँ पर कैसे आप यहाँ पर घर बैटे अपने मुबाइल फोन की मदब से इन सारे करेक्शन को ऑनलाइन यहाँ पर गौर्मेंट की वेबसाइड पर कैसे कर सकते हैं तो उसे आपर आज का वीडियो काफी मसदार नौलेजफुल होने वाला है तो उससे पहले अगर अभी तक आपने वीडियो को एक लाइक नहीं किया लाइक कर दे जना पहली बार आए है तो सबस्क्राइब करके बेल आइकन भी धबा दे क्योंकि ऐसी लेकन पर जाना एंड टाइप कर देना है एंसडी एल एंड इसके बाद आपको इस यहां से सर्च कर लेना है जिसके बाद आपके सामने पहला ही वेबसाइट दिखाई देगा www.onlineservices.nsdl.com तो सिंपली आपको इसी वेबसाइट पर चले आना है इस पर टैप करके जिसके ब और ने लिए छैना है इंड आसा आपको चेंज और लेक्शन इंः एंग चेटिंग पैंक कार वाले यहां पर आप्शं को सिलेक कर लेना है इस लुके करने के बाद आपको दूसरा ऑप्शंस दिखाईॅ का कटेगर्य कर लेए जिसमें से आपको इंडिवीजुरें यहां स select कर लेना है जिसके बाद आपको last name इंटर करना है यानि कि surname फिर first name उसके बाद अगर कोई middle name है तो वो आपको इंटर करना है उसके बाद यहाँ पर pen card में जो भी date of birth होगा वो आपको date, month, year कुछ इस तरीके के format में set करके लिग देना है जिसके बाद नीचे की तरफ आपको mail id provide कर देना है अपना अगर उसमें कोई register नहीं है तो कोई दिकत की बात नहीं आपके mobile में जो भी mail id है वो आप दे सकते हैं उसके बाद आप मोबाइल नंबर आपको simply enter कर देना है जिसके बाद नीचे की तरफ आपको pen number इंटर करना है उसके बाद agreement को आपको कुछ इस तरीके से टिक करके accept कर लेना है तो नीचे की तरफ जो capture code दिखाई दे रहा है आपको simply box में इंटर करके आपका submit का option दिखाई देगा इस वर आपको simply tap कर देना है जिसके बाद दोस्तों आप लोगों के सामने कुछ इस तरीके का interface आएगा जहां पर आपको दिखी एक token number generate हो तो यहां पर आपको continue with pen application form का नीचे option देखने के मिलता है इस पर आपको simply tap कर देना है जिसके बाद दोस्तों आप लोगों के सामने आप दिखे कुछ इस तरीके का interface open हो जाता है जहां पर आपको दिखे कोई भी अगर आप data fill up करते हैं तो आपको save draft पर हर बार क्लिक करना है पर आपको save draft पर क्लिक करना है तो page refresh हो जाने वाला है तो यहां पर दीखे अब आपको नीचे की तरफ आना है पहला option दिखाई देगा submit digitally through ekyc e-sign paperless तो आपको इसे ही यहां से select करके रखना है क्योंकि हम बिना किसी पेपर की त्रू आप इन सारे process को करने वाले हैं तो यह में नीचे की तरफ आना है यहां पर दीखिए आपको पूछा जा रहा है whether physical pen card is required यहां पर आपको yes select करके रखना है उसके बाद नीचे की तरफ आपको आना है यहां पर आधार नंबर only for individual है यहां पर मांगा जा रहा है तो आपको यहां आपको यहां पर लाश के चार अंको के आधार काड को यहां पर इंटर कर देना है उसके बाद I hear by agree that my photograph as available in आधार शेल भी printed on the pen card इसका मतलब हो जाता है कि आपके आधार काड में जो आपका फोटो है वही आपके यहां पर pen card में print हो करके आए अगर आप चाहते हैं ऐसा तो आप yes कर सकते हैं नहीं चाहते हैं त तो आप यहां से changes कर सकते हैं आप वही changes यहां पर लिखने वाले आपको इस बात का ध्यान देना है यहां पर आपको टिक कर देना इसे उसके बाद नीचे की तरफ आपका data of birth अगर कुछ घरबढ़ है यहां से आप data of birth भी change कर लेंगे आपको इस बात का ध्यान देना होगा और यहां से इसे भी टिक कर लेना है फिर आपको यहां से gender select करना होगा यहां से simply आपको gender select कर लेना है जो भी और यहां पर टिक इसे भी कर देना है उसके बाद आप यहां पर दिखे अगर photo mismatch हो गया है तो वह आप यहां से टिक कर लीजिए signature mismatch है तो वह भी आप कर सकते है is कि बर टृट्सकी नहीं है टुरोफnya का है टुरो का आए तो किसका नाम का आई Sang है और नीचे के तरफ आपको आपको आना होगा की आप किसका चाहते है analy पर आपको दिखाई देगा आप पर आपका पर एड्रेस आपका मांगा जाएगा तो यहां पर आपको कुछ भी फिलप यहां पर नहीं करना है आपको सीधा नीचे की तरफ आना है आपका country code आपसे मांगा जाएगा जिसमेंसे आपको यहां पर आपको आपको देखिए अपको यहां पर डेकि एक proof जिसके प्रूपनुसराने और वाप बिदान ने तरह रहा हैं जिसके आपको रिता जरूबर की अधार कार्ट दे रहा हैं को आपके नहीं सारे प्रस्चस को कर रहे हैं इतना करते ही आपको सब्मीट वाले आपश्चन पर टैप कर देना है अब दोस्तों यहाँ पर अगर आप sign update कर रहे हैं या फिर आप अपना photo update कर रहे हैं तो ऐसे वहाँ पर नेक्स पेच पर आपको वह भी details इंटर करने के लिए दिखाई देंगी तो आपको simply वह भी details को इंटर कर देना है जो भी होगा sign अगर मांगा जाएगा तो आपको page वहाँ पर अपडेट हो जाने वाला है दोस्तों कुछ इसी तरीके से आप यहाँ पर घर बैठे अपने मुबाइल फोन की मदद से अपने पैन कार्ड में किसी भी तरीके के करेक्शन को इसली यहाँ पर कर सकते हैं तोस्तों उमीद करता हूँ आप सभी को आज का वीडियो ज जय हिंदु वने वात्रम